हेलो दोस्तों, Sleepy Classes में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे GS2 mains के रिलेटेड एक सवाल, कैसे anti defection के टॉपिक को हमने क्वेश्चन स्पेसिफिक तरीके से हैंडल करना है। Anti defection एक ऐसा टॉपिक है जो इतना ज़्यादा पॉपुलर है कि यूपीएससी का हर एस्पिरेंट इसके बारे में या तो पढ़ता है, पढ़ने की कोशिश करता है, या कभी ना कभी उसने इसे देखा ज़रूर होता है। लेकिन एक चीज़ हमें ध्यान रखनी होती है जब भी हम मेंस का एग्जाम दे रहे होते हैं, वो ये कि एग्जामिनर ने जो सवाल पूछा है क्या हम उसका जवाब दे रहे हैं या हमें anti defection के बारे में जितना पता है वो आंसर में लिख रहे हैं। कई बार इस चीज़ के बीच में डिफरेंशिएट ना करने की वजह से आपके मार्क्स कम भी रह सकते हैं। और दूसरी चीज़ कि आप बहुत ज़्यादा एफर्ट एक आंसर में लगाओगे तो दूसरे आंसर के अंदर आप उतना एफर्ट नहीं लगाओगे, जिसकी वजह से आप उस आंसर में मार्क्स लूज कर सकते हो। तो प्रोपोर्शनेट बैलेंस तरीके से आपने आंसर देना है। इसी वजह से आज ये आंसर मैं डिस्कस करूंगा। Constant shifting of allegiances of elected legislators and their overall conduct vindicates the fact that anti-defection law is a dead letter. Examine. अब आपने ये एग्जामिन करना है कि anti defection law जो है वो डेड लेटर है। डेड लेटर का मतलब है कि सिर्फ लिखा हुआ है कागजों में, लेकिन एक्चुअल में जब हम डिफेक्शन की बात करते हैं तो वो इसे कंट्रोल करने में कामयाब नहीं रहा है। अब आपके पास इस क्वेश्चन को इंट्रोड्यूस करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आप माइंड में फॉर्मुलेट कैसे करना है इस पूरे स्ट्रक्चर को, आइए देखते हैं। आपने एग्जामिन करनी है ये स्टेटमेंट कि ये जो स्टेटमेंट कह रही है उसके बारे में, उसके एस्पेक्ट्स को आपने डिस्कस करना है। अब ऐसा सोचें कि एग्जामिनेशन का मतलब ये है कि आप anti defection law के बारे में जानेंगे, ये देखेंगे कि किस तरीके से anti defection law जो है वो इनएफेक्टिव रहा है और उसको प्रूव करने के लिए आप एग्जाम्पल्स के थ्रू उसे प्रूव करेंगे। जब भी आप किसी चीज़ को एग्जामिन करते हो, आप उसके आगे की चीज़ें, यानी कि क्या उसमें इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, क्या चीज़ें इंक्रीज या डिक्रीज होनी चाहिए उस एक्ट में से या उस प्रोविजन में से या उस आइडिया में से, वो भी आप सजेस्ट करते हो। एक तरीके से आप किसी चीज़ का एग्जाम ले रहे हो या उसे इवैल्यूएट कर रहे हो। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर चीज़ें, थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है, लेकिन एग्जामिनेशन का मतलब ये हुआ कि आपने जो कमियां खामियां निकाली उसके अंदर, वो आप उसको ठीक करने की कोशिश करोगे। अब ऐसे में क्वेश्चन की टोन तो यही कहती है कि ये एक डेड लेटर है और anti defection law के प्रति हमेशा से ही बहुत सारे कमीशंस, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स या रिकमेंडेशंस और साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की भी यही राय रही है कि इसमें कुछ बदलाव लाने की ज़रूरत है, इसकी एनफोर्समेंट जो जिस तरीके से होनी चाहिए वो नहीं हो रही। तो हम कॉमन सेंटिमेंट को समझते हुए हमारी जो इंक्लिनेशन होगी वो इस anti defection law को चेंज करने की तरफ या इसको और सशक्त करने की तरफ ही होनी चाहिए। वो इसलिए नहीं क्योंकि आपको ऐसा लगता है, वो इसलिए क्योंकि इस देश की कई सारी एजेंसीज इंक्लूडिंग द जुडिशरी उसको भी ऐसा लगता है। तो अब हम इंट्रोडक्शन की बात करें। इंट्रोडक्शन में अगर आप चाहें तो आप स्टार्ट कर सकते हैं डिफेक्शन की डेफिनेशन से कि डिफेक्शन बेसिकली क्या होता है कि जब कोई इलेक्टेड पार्टी का मेंबर या एक पार्टी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर पार्टी स्विच करके दूसरी पार्टी में चला जाए उसे डिफेक्शन कहते हैं। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर fifty second constitutional amendment act of 1985 के द्वारा ऐड किया गया था टेंथ शेड्यूल, और उस टेंथ शेड्यूल को शॉर्ट में बोला जाता है anti defection law. इस anti defection law के प्रोविजंस आप लिख सकते हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपके पास टाइम और स्पेस दोनों नहीं होगा। तो अगर आप चाहो, if you want, you can make a flow chart यहाँ पे, है ना। यहाँ इस आंसर में मैं थोड़े से सजेशंस दूंगा जो आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो। आप एक फ्लो चार्ट बना सकते हो या आप इसके फीचर्स लिख सकते हो, ठीक है। Applicable for MLAs and MPs, people who resign from parties will be disqual मतलब डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया या डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया लिख लो इसके अंदर सर्कल में, बता दो कि ये एमपी एमएलए के लिए, एमएलए और एमपी के लिए, ठीक है। अब अगर वो रिजाइन कर देते हैं पार्टी से, और if they vote against the party, और if independent member joins any party, ठीक है, और if nominated member joins any party after six months. अगर आप ऐसा फ्लो चार्ट बनाना चाहते हो, अगर आप एक डेढ़ मिनट के अंदर अंदर बना सकते हो तब तो ठीक है, नहीं तो ऐसा ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन डिमांड नहीं कर रहा है। फिर भी I would suggest कि आप ट्राई करें अपने आंसर में एक एक बार ये चीज़। दूसरी चीज़, जब आपने इंट्रोड्यूस कर दिया है तो अब आपको सीधा पॉइंट पे आना है, मुद्दे पे आना है कि भाई क्यों लग रहा है ऐसा, क्या चीज़ें ऐसी हो रही हैं कि हमें लेजिस्लेटर्स की कांस्टेंट शिफ्टिंग ऑफ अलीजियंस देखने को मिल रही है। तो जो वो स्टेटमेंट है उसको विंडिकेट करने के लिए आपको एग्जाम्पल्स देने हैं। कैसे? आप के पास एग्जाम्पल की तो कमी नहीं है, हर स्टेट में ऐसा देखा जा चुका है। कर्नाटका में 2019 में 17 एमएलए जो थे रूलिंग पार्टी के, उन्होंने रिजाइन कर दिया, और कांग्रेस गवर्नमेंट जो थी, क्योंकि उनकी मेजॉरिटी एमपीज थे, वो एमएलएज थे, वो चले गए, तो इसका मतलब उनके पास मेजॉरिटी नहीं रही, कांग्रेस प्लस जीडीएस का जो कोलिशन गवर्नमेंट था। वैसे ही मध्य प्रदेश में 22 एमएलएज थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया। मणिपुर में 2017 में बीजेपी पावर में आ जाती है, जब कांग्रेस टिकट से जीते हुए विधायक जो होते हैं, एमएलए एमपीज जो होते हैं, सॉरी एम एम एमएलएज आएगा इधर ऑफ कोर्स, ठीक है, तो उन्होंने अपनी पार्टी जो है वो चेंज कर दी। वैसे ही महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, गोवा, कई जगह देखा गया। तो भाई जब हम देख रहे हैं कि anti defection law में डिफेक्शन के होने पे डिस्क्वालिफिकेशन का प्रावधान है, तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि लोग फिर भी अपनी पार्टी चेंज कर रहे हैं? वो इसलिए क्योंकि anti defection law इनइफेक्टिव रहा है या उसमें कुछ लूप होल्स हैं। तो सीधा हम आएंगे मुद्दे पर, एग्जामिन कर रहे हैं हम, तो एग्जामिन करते हुए, इसकी एग्जामिनेशन करते हुए हम आते हैं मुद्दे पर। ऐसा समझिए कि आप सीआईडी में ए, जो है डॉक्टर सालुंखे हैं, है ना, सारा का सारा केस कौन सॉल्व करता है सीआईडी के अंदर? क्या एसीपी प्रद्युमन सॉल्व करते हैं? नहीं। क्या अभिजीत और दया सॉल्व करते हैं? नहीं, सॉल्व करते हैं डॉक्टर सालुंखे, वही बता देते हैं सारे का सारा एग्जामिन करके शरीर को। वैसे ही यहां पे आपने एग्जामिन करके बता ही देना है यहाँ पे कि anti defection law में ये कमी है। जैसे मास डिफेक्शन हो जाती है एंटी डिफेक्शन में, कैसे? It is allowed कि अगर two third members legislative party के दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के साथ कंबाइन कर जाएं, मर्ज कर जाएं, तो उनकी डिफेक्शन अलाउड होती है। कुछ इसी तरीके से आप कह सकते हो कि शिवसेना वाला जो डिफेक्शन हुआ है वो भी अभी तक वैलिड ही है और कोर्ट में भी, जुडिशरी में भी उसको अभी चैलेंज किया गया है, but most probably because they might prove that two third member जो थे वो उनके साथ थे, इसीलिए वो मास में डिफेक्शन कर सकते हैं। का मतलब मास डिफेक्शन हो सकती है, इंडिविजुअल डिफेक्शन को यहाँ पे सिर्फ पनिश किया गया है। दूसरी चीज, स्पीकर का जो यहाँ पे रोल है वो दो तरीके से नजर आता है। पहली बात तो क्योंकि स्पीकर ऑफ the Lok Sabha और even the speaker of the assembly, he or she does not resign from their political party once they, they become the speaker, उनके ऊपर यह आरोप लगाया जाता है कि पार्टी के हित के हिसाब से, पार्टी के फेवर में जो बात होती है उस हिसाब से वो फैसले लेते हैं। अब मान लीजिए कि कोई पार्टी है जिसमें जिस पार्टी का स्पीकर है उसी पार्टी की सरकार बनी हुई है और वहां पे सरकार के कुछ लोगों ने रेजिग्नेशन दे दिया, अपनी पोस्ट, अपनी पार्टी से रेजिग्नेशन दे दिया। अब उसके बाद डिफेक्शन के लिए there will be request by the other MPs, बाकी एमएलएज, बाकी एमएलए जाएंगे और रिक्वेस्ट करेंगे कि सर इनको डिफेक्ट कर, इन्होंने डिफेक्शन कर दी, इन्होंने एक पार्टी से दूसरी पार्टी स्विच कर दी, इनको डिस्क्वालीफाई कर दो। जो डिस्क्वालिफिकेशन की पिटीशन है वो या तो उसको देखते ही नहीं है या रिजेक्ट कर देते हैं, खारिज कर देते हैं कि डिस्क्वालीफाई नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि स्पीकर को पता नहीं क्यों इस कानून के अंदर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि डिस्क्वालिफिकेशन का जो डिसीजन है, डिस्क्वालिफिकेशन का जो फैसला है वो स्पीकर करेंगे। अदरवाइज अगर एमपीज एमएलएज की डिस्क्वालिफिकेशन किसी और लॉ या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के अंदर होती है तो उसका फैसला या तो प्रेसिडेंट लेते हैं या गवर्नर लेते हैं as per the Election Commission of India's recommendation. तो यहां पे स्पीकर के पास जो पावर है, उनके पास पावर होने के साथ साथ पॉलिटिकल बायस भी है। तो मणिपुर, गोवा, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, इन सभी जगह में हमने देखा है कि स्पीकर ने अपनी पोजीशन का मिसयूज करते हुए रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, यानी कि डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स नहीं की। इनफैक्ट मणिपुर में तो सिचुएशन ऐसी हो गई कि सुप्रीम कोर्ट को 2020 में खुद जाकर एक एमएलए को डिस्क्वालीफाई करना पड़ा, क्योंकि साढ़े तीन साल से, थ्री एंड हाफ ईयर्स से जो स्पीकर था वो फैसला नहीं ले रहे थे डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स के लिए। इसी वजह से हमें एक दिक्कत या एक परेशानी स्पीकर के रोल से मिलती है। दूसरी परेशानी स्पीकर के रोल से ये मिलती है कि कोई टाइम लिमिट ही नहीं है कि कितने समय में स्पीकर ने डिस्क्वालिफिकेशन पिटिशन पे जवाब देना है, हाँ करना है या ना करना है, जो भी करना है उसका डिसीजन मेकिंग के लिए कोई टाइम लिमिट ही नहीं है। और आखिरी चीज हम ये देखते हैं कि इलेक्शन के पास बाद भी डिफेक्शन चलता रहता है। रीजन, मान लीजिए आप किसी पॉलिटिकल पार्टी में इलेक्शन जीते और इलेक्शन जीतने के बाद आप एमएलए बन गए। एमएलए बनने के बाद आपने अपनी पार्टी से रिजाइन कर दिया और अपने एमएलए की पोजीशन से भी रिजाइन कर दिया। अब आपको डिस्क्वालीफाई तो कर दिया जाएगा, लेकिन आपकी जो सीट खाली हो जाएगी, your seat will be left vacant for a by election. उस सीट पे आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकते हो, है ना हैरानी की बात। बाई इलेक्शन की सीट्स पे आप दोबारा अगर इलेक्शन होगा, क्योंकि आपकी सीट वेकेट हो गई, तो आपकी वेकेट सीट पे आप दोबारा इलेक्शन लड़ सकते हो, दूसरी पार्टी के टिकट से इलेक्शन लड़ सकते हो और दोबारा जीत के आ सकते हो और फिर एमएलए बन सकते हो। कहने का मतलब है ये एक तरीके से ये विनिंग गवर्नमेंट ज्वाइन करने का जो ये तरीका है और मिनिस्टर बनने का जो ये तरीका है कि आप दोबारा विनिंग गवर्नमेंट की तरफ से आ जाओ और मिनिस्टर बन जाओ। अब पहले तो क्या होता था कि मान लो एक टोटल नंबर ऑफ सीट्स थर्टी हैं, तो थर्टीन इनके पास है, फिफ्टीन दूसरी पार्टी के पास है, तो ये थर्टीन वाले फिफ्टीन में से दो या तीन एमएलए की हॉर्स ट्रेडिंग में इंक्लूड हो जाते हैं, मतलब मनी ऑफर करते हैं इनको, और ये लोग रिजाइन कर देते हैं। अब रिजाइन कर देंगे तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, लेकिन जब दोबारा इन तीन सीटों पे चुनाव होंगे, दो या तीन सीटों पे, तो ये दोबारा इलेक्शन लड़ लेंगे दूसरी पार्टी से और यहाँ से इलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से इलेक्ट होने के बाद इनके पास सिक्सटीन एमएलए हो जाएंगे, तो ये मेजोरिटी में आ जाएगी। इसका मतलब ये कि कोई फर्क तो नहीं पड़ रहा है anti defection law का। इसीलिए हम आगे एग्जामिनेशन के बाद बताएंगे कि क्या प्रोसीजर है इसको ठीक करने का, ठीक है। तो जैसे डॉक्टर सालुंखे बताते हैं कि अगर गोली चली है, इसके छाती पे लगी है, तो फिर कौन सी पिस्तौल से निकली है ये भी बता देते हैं। मतलब ये भी बता देते हैं कि उस पिस्तौल को ढूंढना कहाँ है। Everything that they have to do is done by that person. You are the one who are writing this answer, who has to examine this and tell कि ये ये चीजें भी आपको करनी चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या चीजें करनी चाहिए, आपको डिस्क्वालिफिकेशन के इशू को प्रेसिडेंट या गवर्नर की पास ले जाना चाहिए, जैसे बाकी डिस्क्वालिफिकेशन के इशू होते हैं। अब ये जो कल्मिनेशन है ना चार पांच रिकमेंडेशंस का, इसको आप ऐसा भी कर सकते हो कि अलग-अलग रिकमेंडेशन याद रख लो कि सुप्रीम कोर्ट ने केशम मेघचंद्र केस 2020 में क्या रिकमेंडेशन दी थी, कर्नाटका असेंबली केस में 2019 में क्या रिकमेंडेशन दी थी, वन लॉ कमीशन रिपोर्ट में क्या रिकमेंडेशन दी थी, इलेक्शन कमीशन ने कई बार क्या रिकमेंडेशंस दी हैं। तो ये चीज़ें तो आप अलग-अलग भी लिख सकते हो, या आप पहली ही लाइन में लिख दो कि इन सबने ये सब रिकमेंडेशंस दी है। This is also helpful for those people जिनको पर्टिकुलर रिकमेंडेशन तो नहीं पता, लेकिन एटलीस्ट इतना पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कहा है anti defection के ऊपर। तो डिस्क्वालिफिकेशन का इशू जो है वो प्रेसिडेंट या गवर्नर को डिसाइड करना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के कहने पर। दूसरा, जिस भी, जो भी बंदा, जो भी बंदा डिफेक्टर है, है ना, और नो कॉन्फिडेंस मोशन के अंदर मान लीजिए वो अगेंस्ट वोट कर देता है, या कोई भी ऐसा पर्सन जिसके जाने की वजह से, जिसके रेजिग्नेशन की वजह से गवर्नमेंट टॉपल हो जाती है, गवर्नमेंट गिर जाती है, सरकार गिर जाती है, उसे इनवैलिड ठहरा देना चाहिए। मतलब मेजॉरिटी में उसे गिनना ही नहीं चाहिए। तो कहने का मतलब है कि the person who will be, whose resignation will cause the fall of the government, कि मेजॉरिटी से कम सीटें हो गई उनके, क्योंकि एक बंदे या दो बंदे की रेजिग्नेशन की वजह से उनकी मेजॉरिटी से कम सीटें हो गई, उसे इनवैलिड ही सीट ठहरा देना चाहिए और मेजॉरिटी कम सीटों में से निकली जानी चाहिए। तीसरी चीज क्या होनी चाहिए, defector should be barred from holding any public office और any remunerative political post for the remaining term. कहने का मतलब कि आप एक बार डिस्क्वालीफाई हो गए तो जितनी भी टर्म आपकी पांच साल में बाकी थी उसमें आप दोबारा एमएलए बन के नहीं आ सकते, चाहे आप दूसरी पार्टी से बाई इलेक्शन कंटेस्ट कर लो, आपको दोबारा अलाउड नहीं होना चाहिए। बहुत ही लॉजिकल चीज है। एक और चीज जो हमने ध्यान रखनी है कि हम डेफिनेशन जो लिखी हुई है anti defection law में, voluntarily giving up the membership of a political party, इसको क्लियरली डिफाइन कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी कुछ जजमेंट्स में ये रिकमेंड किया है या ये या ये बात की है कि अगर बंदा रिजाइन नहीं करता है पार्टी से, लेकिन तब भी कुछ ऐसी एक्टिविटीज करता है जो एंटी पार्टी एक्टिविटीज कहलाएं, तब भी वो एंटी डिफेक्शन के अंदर आ सकता है। इससे क्या होता है, इससे जो एक डिसेंट होता है, एक फ्रीडम ऑफ डिसेंट होता है एक एमपी एमएलए का, कि कुछ मामलों के अंदर वो पार्टी के अगेंस्ट भी जा सकता है, ये फ्रीडम उसे छिन जाती है। तो इंडिविजुअल एमपी की फ्रीडम जो है वो कम रहती है यहाँ पे, और इसीलिए क्लियरली डिफाइन करना चाहिए कि resignation of party, resignation from party का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है। और आखिरी, प्री पोल इलेक्टोरल अलायंस को सिंगल पार्टी मानना चाहिए। What does, what is the meaning? मान लीजिए तीन पार्टीज ने, है ना, एक्स वाई जेड पार्टीज ने मिलके जो है इलेक्शन से पहले कोलिशन बनाया था और उसके बाद इन्होंने क्या किया, पार्टी से आ, ये इलेक्शन जीत गए, है ना, तो इनको ये as a single unit, single party गिनना चाहिए। यानी इनमें से कोई भी रिजाइन करके दूसरी पार्टी में जाए तो उसे एंटी डिफेक्शन की प्रोसीडिंग्स के अंडर आना चाहिए, इसे एक ही सिंगल पार्टी मानना चाहिए। और अगर हम बात करें टू थर्ड मेजॉरिटी की, जैसे हम देखते हैं कि टू थर्ड मेजॉरिटी अलाउड होती है, तो टू थर्ड मेजॉरिटी इस पूरे ग्रुप में से अगर टू थर्ड अलग होता है तभी वो anti defection के अंदर प्रोटेक्टेड होगा, मतलब तभी वो डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, अदरवाइज वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। हमने क्या कहा था, किसी एक पार्टी के अंदर से अगर टू थर्ड मेंबर दूसरी पार्टी में शिफ्ट हो जाते हैं तो उसे डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। यहाँ पे तीनों पार्टी का इकट्ठा, तीनों पार्टी को इकट्ठा एक पार्टी मान के जितनी इनकी टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं उसमें से टू थर्ड जब जाएंगे तब जाके आप anti defection law वाली जो है इम्यूनिटी इनको दे दोगे, नहीं तो इनको इम्यूनिटी नहीं मिलेगी। फाइनली हम एंड करते हुए ये कहेंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के शब्दों में, howsoever good a constitution may be, जितना मर्जी अच्छा संविधान बना लो, it is sure to turn bad if the people who work it are a bad lot. अगर जो लोग इसके अंदर काम करने वाले हैं वो खराब हैं तो चाहे जितना भी अच्छा संविधान बना लो वो कुछ ना कुछ गैप लूप होल छोड़ ही देंगे। तो इसका मतलब हमें लॉज के भी अंदर इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हमें कंडक्ट के अंदर भी इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए। हम ये कह सकते हैं कि एमपीज और एमएलएज के लिए एक प्रॉपर कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए जिसके प्रति वो अकाउंटेबल रह सकें। साथ ही साथ पब्लिक का ट्रस्ट इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में बना रहे, इसलिए ये लॉ के अंदर कुछ जो सजेशंस हमने दिए हैं कई सारी कमिटीज के हवाले से वो इंक्लूड कर देनी चाहिए। इस तरीके से दोस्तों हमारा ये क्वेश्चन टू द पॉइंट रहेगा। अगेन मैंने फ्लो चार्ट का आपको एग्जांपल दिया था, है ना, वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं और बना सकते हैं to introduce what are the features of anti defection law. ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका आंसर तैयार हो जाएगा।